सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी और बहुत ही डिफरेंट Anda tikka masala की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त होती है, बनाने में भी आसान है। अंडा का बिल्कुल ही डिफरेंट फ्लेवर है ये, इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। बॉयल्ड एग मैंने छः लिए हैं, आपको जितना ज़रूरत हो आप उस हिसाब से ले लें और थोड़ा हार्ड बॉयल कर लें इसे। अब इसे स्लाइसेस में कट कर लें। आप चाहें तो दो हिस्सों में भी कट कर सकते हैं, बट स्लाइसेस में थोड़ा डिफरेंट लगता है ये और अच्छा लगता है। तो इस तरह से स्लाइसेस में मैंने एग्स को कट कर लिया है। अब हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, थोड़ी सी धनिया, हरी धनिया, बिल्कुल थोड़ा सा पुदीना है, अगर ना हो तो कोई बात नहीं, स्किप कर दें आप। और दो से तीन हरी मिर्च ले लें आप। इन सबको मिक्सर ग्राइंडर में डालकर अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे हम। आप एग्स कम या ज़्यादा जिस हिसाब से यूज़ कर रहे हैं उस हिसाब से आप क्वांटिटी कर लीजिएगा मसाले का। अब एक पैन में हम दो टेबलस्पून ऑयल लेंगे। मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, फ्लेवर अच्छा आता है उससे। उसमें एक टीस्पून हम ज़ीरा का ऐड कर देंगे, साबुत ज़ीरा है। जब क्रैकल हो जाए ज़ीरा और गोल्डन सा कलर आ जाए उसका, तो हम दो मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल फाइन चॉप कर लेंगे। चॉपर में मैंने फाइन चॉप कर लिया है इसे, वो ऐड करेंगे और इसे गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, बस गोल्डन कलर आ जाए तब तक इसे फ्राई करना है हमें। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून अदरक का पेस्ट। प्याज के साथ इसे भी हम फ्राई करेंगे जब तक रॉ स्मेल ना चला जाए अदरक लहसुन का। तो अदरक लहसुन भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हरा पेस्ट हमने बना कर रखा था टमाटर और धनिया का, वो, और अच्छे से मिक्स करेंगे और जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए तब तक इसे हम फ्राई करेंगे। तो उधर मसाले हमारे भुन रहे हैं, इधर मैंने दही ले लिया है, तीन टेबलस्पून मैंने दही लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स ना रहे। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। दही में सूखे मसाले ऐड करके मिक्स करके डालने से क्या होता है कि दही फटती नहीं है बिल्कुल भी और मसाले भी अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी का पाउडर लिया है, एक टीस्पून रेड चिली पाउडर है, ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है, एक टीस्पून ज़ीरे का पाउडर ले लेंगे हम, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और एक टीस्पून धनिया का पाउडर। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम दही में। जब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ, थोड़ा पानी आप चाहें तो ऐड कर लें इसमें, तो हम जो मसाले हमारे भून रहे हैं पैन में उसमें ऐड कर देंगे इस दही को। आप चाहें तो डायरेक्ट सूखे मसाले भी ऐड कर सकते हैं पैन में और दही फिर बाद में ऐड कर लें, आपकी मर्ज़ी है, मगर इस तरह से करने से आसानी होती है और दही भी फटती नहीं है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई करना है जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए, मसाले और दही सारे भून ना जाएं।
इसे थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए चाट मसाला मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून। नमक ऐड कर लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक मैंने पहले ऐड नहीं किया था क्योंकि दही है तो फटने का डर होता है। अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भूनेंगे हम। मसाला हमारा लगभग भुन गया है, ऑयल सेपरेट हो रहा है, तो इसे हम पानी डालकर थोड़ा लूज़ कर लेंगे क्योंकि जब हम अंडे डालेंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाए मसालों में। अब अंडे जो हमने स्लाइस करके रखे थे उसे बहुत एहतियात से डालना है क्योंकि स्लाइस में कटे हुए हैं तो टूटने का डर होता है। और बहुत हल्के हाथ से आप इसे चलाइएगा। आप चाहें तो इस तरह से कढ़ाई को हिला सकते हैं और हल्के हाथों से चलाते हुए अंडे को मसाले में मिक्स करना है। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तो हम इसे चार से पाँच मिनट मीडियम लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि मसाले अंडों में एब्जॉर्ब हो जाएं। ओपन ही आप इसे पका लीजिएगा, कवर करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि गलाने का मसला तो है नहीं, अंडे हैं ऑलरेडी बॉयल्ड हैं। अब इसमें हम हाफ टी स्पून गरम मसाला और क्रश किया हुआ कसूरी मेथी स्प्रिंकल कर देंगे। हाथों से क्रश कर लीजिएगा आप कसूरी मेथी को। थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए ताकि फ्लेवर अच्छा आए। एक से दो मिनट और पका लीजिए इसे। उसके बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ढक देंगे ताकि फ्लेवर सारे इन्हांस हो जाएं। अब हमें इसे टिक्का मसाला है इसलिए हमें इसे स्मोकी फ्लेवर देना है, तो उसके लिए मैंने कोयला गरम कर लिया है और एक से दो बूंद उसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और स्मोक दे देंगे। स्मोक बहुत देर नहीं देना है, दो से तीन मिनट ही स्मोक दीजिएगा। तो Anda tikka masala हमारा रेडी है, आप इसे सर्व कर लें और नान के साथ, पराठों के साथ या सिंपल चपाती के साथ आप इसे एंजॉय करें। बहुत ही टेस्टी होता है, ट्राई करना बनता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। डिश में सर्व करने के बाद हम इसे गार्निश कर लेंगे हरी धनिया, हरी मिर्च और जूलियंस कटे हुए अदरक से। फ्लेवर को और इन्हांस करने के लिए हम इसमें ऐड कर लेंगे मेल्टेड बटर और थोड़ा सा फ्रेश क्रीम। ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है और प्रेजेंटेबल भी लगता है ये। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम पैन में भी मिक्स कर सकते हैं। इस तरह से देखने में काफ़ी अच्छा लगता है ये। तो होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को हिट कर दें। मिलते हैं नए वीडियो में इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआओं में शामिल रखें। अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।